आज की इस वीडियो में हम प्रैक्टिस करेंगे past continuous tense के कुछ एग्जाम्पल्स देखेंगे। शाम कल सड़क पर दौड़ रहा था रहा था रही थी रही थी past continuous tense लास्ट में रहा था रही थी रही थी इस तरह से आएँगे तो आपको पहचानना है कि past continuous tense का एग्जाम्पल्स है और इसमें वाज वर्ब आता है हेल्पिंग वर्ब में। तो देखिए यहाँ पे Shyam was running on the road yesterday yesterday का मीनिंग होता है कल। कल शाम कल सड़क पर दौड़ रहा था। मैं आपको हिंदी में टेंस पढ़ा रहा था। रहा था रही थी रहे थे past continuous tense I was teaching you tense in Hindi. राजा अपने सैनिकों को संबोधित कर रहा था। The king was addressing his soldiers. Rekha kitchen में खाना पका रही थी। Rekha was cooking food in the kitchen. जब मैं घर पहुँचा सभी लोग सो रहे थे। When I reach home everyone was sleeping. When I reach home everyone was sleeping. Ram खेल रहा था जबकि मैं पढ़ रहा था। रहा था रही थी रहे थे past continuous tense. सब्जेक्ट हमारा राम है, राम के साथ हम वा, वाज लगाएँगे क्योंकि सिंगुलर नाउन है। राम वाज प्लेइंग, हमारा वर्ब के साथ आईएनजी फॉर्म लगता है तो प्ले प्ले के साथ हम लगाएँगे ING. Ram was playing playing while I was studying. Ram खेल रहा था जबकि, वाइल का मीनिंग होता है जबकि, जबकि मैं पढ़ रहा था। सभी जानवर खेत में चल रहे थे। सभी जानवर खेत में चल रहे थे। All the animals, all the animals. देखिए यहाँ पे एक से ज़्यादा जानवर से इसलिए आपने यहाँ पे वर लगाया। तो all the animals were walking in the fields. Fields को हम बोलते हैं खेत। जब शाम वहाँ आया मैं आप सभी को कुछ बता रहा था। When Shyam came there I was telling something to you all. I was telling something to you all. Rajesh का पूरा राजेश का पुराना मित्र उससे मिलने आ रहा था। रहा था रही थी रही थी past continuous tense. An old friend of Rajesh was coming to meet him. जब अध्यापक जब अध्यापक ने कैमरे में प्रवेश किया सभी छात्रों शोर कर रहे थे। जब अध्यापक ने कमरे सॉरी जब अध्यापक ने कमरे में प्रवेश किया सभी छात्र शोर कर रहे थे। When the teacher entered when the teacher entered the room, room को बोलते हैं हम कमरा, room, all the students were making noise. देखिए यहाँ पे वर इसलिए आया क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे बच्चे हैं इसलिए हमने यहाँ पे वर लगाया। मैं रवि को बस में मुंबई जा मैं रवि को बस से मुंबई जा रहा था। मैं रविवार को मैं रविवार को बस से मुंबई जा रहा था। रहा था रही थी रहे थे past continuous tense. I was going to Mumbai. जब भी हम कहीं जाते हैं तो टू का यूज़ करते हैं। By bus on Sunday, Sunday को बोलते हैं रविवार। I was going to Mumbai by bus on Sunday. Seema खाना खा रही थी जबकि उसकी बहन कमरे में नाच रही थी। देखिए Seema was having food.
Seema was having food and then यहाँ से दूसरा सेंटेंस चालू होता है वाइल से तो हम उसको बोलते हैं जबकि while her sister was dancing the dancing the क्या है यहाँ पे? In the room Seema was having food while her sister was dancing in the room room का मीनिंग होता है कमरा सिस्टर का मीनिंग होता है बहन। बहन क्या कर रही थी इसकी? नाच रही थी। राजा अपनी प्रजा को संबोधित कर रहा था। रहा था, रही थी, रहे थे past continuous tense the king जब भी ऐसा जो हमें यूनिक नेम हो एक ही हो दुनिया में, जो कि स्पेशल हो, तब हम फ़र्स्ट में द लगाते हैं। तो इसलिए यहाँ पे लगाया द किंग किंग हमारा क्या है? एक वचन है, एक ही है तो इसीलिए हमने लगाया was the king was addressing his subject राजा अपनी प्रजा को संबोधित कर रहा था। मैं आपको, मैं आपका इंतज़ार कर रहा था, मैं आपका इंतज़ार कर रहा था। I was waiting for you I was waiting for you wait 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 को I N G लगाया वेटिंग हो गया ये, क्योंकि इस टेंस में हम I N G को यूज़ करते हैं हेल्पिंग वर्ब के साथ। तो हेल्पिंग वर्ब का है हमारा इंतज़ार इंतज़ार के साथ हमने लगाया I N G wait wait का वेटिंग। वह चने खा रहा था। He was eating grab gram वह चने खा रहा था। खाने को क्या बोलते हैं? ईट I N G form इसमें सब्जेक्ट वर्ब के साथ हम I N G form लगाते हैं। वह अपना, वह उपन्यास पढ़ रहा था। He was reading novel वह एक उपन्यास पढ़ रहा था। He was reading a novel ये आर्टिकल्स हैं। Articles a and the articles होते हैं, वो हम अच्छे से पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो देखिए, जो भी एक चीज़ होती है, उसके साथ हम अ लगाते हैं, अ। He was reading a novel मैं अपने गाँव में, मैं अपने गाँव पैदल जा रहा था। वे सॉरी वे अपने गाँव पैदल जा रहा था, जा रहे थे। वे को दे दे के साथ वर लगाया क्योंकि बहुवचन है। They were going to their village village मतलब गाँव। ऑन फुट पैदल पैदल जाने को बोलते हैं हम फुट पैदल। सोहन ज़ोर से हंस रहा था। They were going to their village on foot यहाँ पे आ, इसका आ, लिखा नहीं है ये मैंने थोड़ा सा रॉन्ग हो गया है। देखिए he was cleaning his car वह अपनी कार साफ कर रहा था। अब यहाँ पे क्या है? हेल्पिंग वर्ब है। सब्जेक्ट के बाद हम हेल्पिंग वर्ब लगाते हैं। सब्जेक्ट हमारा क्या होता है? I we you they he she it name ये सब हमारे सब्जेक्ट होते हैं। उसके साथ हम क्या लगाते हैं? हेल्पिंग वर्ब जो सब टेंस में अलग अलग हेल्पिंग वर्ब होते हैं तो past continuous tense में वाज और वर्ब हेल्पिंग वर्ब है तो दोनों में से कोई भी एक लगता है। तो यहाँ पे हमने लगाया वाज क्योंकि ये सिंगुलर है। He was cleaning his car वह अपनी कार साफ कर रहा था। You were looking for help तुम तुम मदद ढूंढ रहे थे। I was not working there मैं वहाँ काम नहीं कर रहा था। I was not working I was not working there मैं वहाँ काम नहीं कर रहा था। रहा था, रही थी, रही थे past continuous tense मैं वी देखिए यहाँ पे वी आया क्योंकि ये बहु, बहुवचन वी के साथ हम वर ही लगाते हैं, आपको याद रखना है ये। कुछ कुछ इसमें ऐसे होते हैं सब्जेक्ट जो आ, मतलब वर के साथ लगते हैं तो आपको याद कर लेना है। देखिए यहाँ पे वी वी कभी भी आया तो आपको याद रखना है वर के साथ वी लगता है। We were jumping into the well हम कूद क्या है? हम हम कुएँ में कूद रहे थे। वेल वेल का मीनिंग होता है कुआँ। हम कुएँ में कूद रहे थे। We were jumping into the well Mohan was driving his bus Mohan अपनी बस चला रहा था। मोहन मोहन क्या है? हमारा सब्जेक्ट है। उसके साथ लगाया वाज हेल्पिंग वर्ब तो वो हमारा हो गया हेल्पिंग वर्ब और Mohan was driving his car Mohan अपनी बस चला रहा था। वह कल पतंग उड़ा रहा था। वह कल पतंग उड़ा रहा था। रहा था आया यहाँ पे इसलिए ही आया है। नहीं तो रही थी आया तो आया होता तो हम यहाँ पे शी लगाते। तो देखिए he was fly flying a kite kite yesterday तो I N G लगता है इसमें, इसलिए फ्लाई हमारा वर्ब है तो वर्ब के साथ I N G he was flying kite yesterday वह कल पतंग उड़ा रहा था। तुम उसे चिढ़ा रहे थे। You were teasing him बच्चे कहानी पढ़ रहे थे। चिल्ड्रन बच्चे बहुत सारे इसके लिए were children were reading stories दादाजी कानपुर जा रहे थे। देखिए यहाँ पे कानपुर जा रहे हैं। मैंने आपको बहुत सारे इसमें बताया है कि कहीं जाना कहीं जाना होता है तो टू लगाते हैं। देखिए टू कानपुर ही यहाँ पे। ग्रैंडफादर ग्रैंडफादर का मीनिंग होता है दादाजी। दादा, दादाजी grandfather was going to Kanpur. दादाजी कानपुर जा रहे थे। रहा था, रही थी, रहे थे past continuous tense. जब मैं घर पहुँचा, माताजी खाना पका रहे थे। When I reach home mother was cooking food. देखिए यहाँ पे रहा था, रही थी past continuous tense और इसमें वाज लगाया। हम ये फ़र्स्ट भी लगा सकते हैं। ऐसे mother was cooking food when I reached when I reached home इस तरह से बोल सकते हैं या हम इस तरह से बोल सकते हैं when I reached home mother was cooking food इस तरह से सेंटेंस को अलग करके भी बोल सकते हैं। वह कपड़े धो रही थी जबकि उसका भाई टीवी देख रहा था। यहाँ पे दो सेंटेंस है। वह कपड़े धो रही थी जबकि उसका भाई टीवी देख रहा था, जबकि इसमें हमारा टेंस को जोड़ने का काम करेगा। देखिए she was washing clothes while while का मीनिंग होता है जबकि while her brother was watching TV जब भी किसी चीज़ को देख रहे होते हैं तो उसको हम वॉचिंग बोलते हैं। तो आपको याद रखना है, जब स्क्रीन को या टीवी को, स्क्रीन के इसको, जो भी हो मोबाइल को तो उसको हम वॉचिंग ही बोलेंगे। जैसे कि कोई सी, सीन ऐसा होता है ना तो ऐसा नहीं बोलना है, वॉचिंग बोलना है। तो इस सेंटेंस में क्या है, वह कपड़े धो रही थी, जबकि उसका भाई टीवी देख रहा था। ब्रदर को हम भाई बोलते हैं। बंदर पेड़ पर, बंदर पेड़ बंदर पेड़ पर लड़ रहे, लड़े, लट, लटके हुए थे। बंदर पेड़ पर लटके हुए थे। द मंकीज द मंकीज देखिए यहाँ पे। द मंकीज इसलिए है क्योंकि ये बहुत सारे बंदर हैं। द मंकीज बहुत सारे बंदर होने के कारण यहाँ पे वर लगाएँगे। The monkeys were hanging on tree tree को हम झाड़ बोलते हैं। मतलब कि बंदर पेड़ पर लटके हुए थे। वह आपसे बात कर रहा था। वह आपसे बात कर रहा था। He was talking to you he was talking to you वह आपसे बात कर रहा था। यह लड़की यूपी यूपीएससी की तैयारी कर रही थी। यह लड़की यूपीएस की तैयारी कर रही थी। देखिए यहाँ पे दिस एक होता है दैट एक होता है दिस अगर कोई चीज़ मतलब कि पास में हो तो उसको दिस बोलते हैं और दूर में हो तो दैट बोलते हैं। तो तो लड़की पास में है इसलिए this girl was preparing for UPSC. मैं चंद्रा मैं चंद्रा एकेडमी में पढ़ाई कर रहा था रहा था रही थी रहे थे past continuous tense I was studying in Chandra Academy. Rohan अपनी परेशानियों परि परेशानियाँ बता रहा था। रोहन है वो परेशानियाँ बता रहा था। तो इसको इस तरह से बोलेंगे, फर्स्ट हम लगाएँगे सब्जेक्ट। सब्जेक्ट क्या है हमारा? रोहन है। उसके बाद लगाएँगे हेल्पिंग वर्ब। हेल्पिंग वर्ब क्या करता है? सेंटेंस को जोड़ने का काम करता है। तो यहाँ पे देखिए वाज, वाज लगाएँगे क्योंकि ये सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर है। Rohan was telling telling his problems. Problems मतलब कि समस्या। तो रोहन क्या कर रहा था? अपनी प्रॉब्लम्स बता रहा था। तो इंग्लिश में इस तरह से बोलेंगे, Rohan was telling his problems. तो नेक्स्ट है, वह नई कंपनी की स्थापना कर रहा था। He was setting up a new company. New का मतलब होता है नई। छात्र अपनी अभिवा अभिभावनाओं से बात कर रहे थे। अभिभाव छात्र अपने अभिभावकों से बात कर रहे थे। द स्टूडेंट्स द स्टूडेंट्स इसलिए आया क्योंकि ऐसे यहाँ पे देखिए द स्टूडेंट्स ऐसे लगा, बहुत सारे हैं तो यहाँ पे वर लगाएँगे। The students were talking to their parents. अध्यापक कक्षा में दूसरा पाठ पढ़ा रहा था। अध्यापक कक्षा में दूसरा पाठ पढ़ा रहा था। The teacher was teaching the second lesson in in class. मैं हिंदी में पास्ट continuous tense सीख सीख रहा था। I was learning past continuous tense in Hindi. वह तुम्हारा इंतज़ार कर रहा था। He was waiting for you. He was waiting for you. रहा था, रही थी, रहे थे past continuous tense. Surendra Surendra कमरे में रो रहा था। रोने को हम क्या बोलते हैं? क्राई। क्राई का मीनिंग होता है रोना, तो इस टेंस में आईएनजी फॉर्म लगता है। Surendra was crying in the room, तो आईएनजी लगाया। Surendra was crying in the room, room में रो रहा था। In the room, in the room इसलिए कि इन मतलब कि होता है भीतर, कि भी, रूम के भीतर रो रहा था। Surendra was crying in the room. वे मैदान में मैच खेल रहे थे। रहा था, रही थी, रहे थे past continuous tense. मैदान का मीनिंग, मैदान मतलब फील्ड, फील्ड को भी मैदान बोलते हैं हम। दे, दे के साथ वर लगाएंगे। कुछ कुछ जो सब्जेक्ट होते हैं वो फिक्स होते हैं, देखने में मतलब समझ में आ जाएगा आपको। देखिए यहाँ पे दे के साथ वर लगाते हैं, वी के साथ वर लगाते हैं, जो ऐसे देखने से समझ में आ जाता है कि इसके साथ यही लगेगा। तो याद रख लेना है आपको, जब भी आप प्रैक्टिस करते रहेंगे बहुत सारी, तो अपने आप आपको प्रैक्टिस के द्वारा आपको याद हो जाएगा। देखिए, मैं मैदान में मैच खेल रहा था। दे वर प्लेइंग, प्ले मतलब खेलना, उसके साथ I N G form लगेगा। They were playing a match in the in the field. Field में, मैदान में मैच खेल रहा रहे थे। तुम अपने बच्चों को पीट रहे थे। तुम अपने बच्चों को पीट रहे थे। You were beating, यहाँ पे जब भी यू आए तो वर लगता है, या अगर यू हमारे वास के साथ भी लगता है सिंगुलर हो तो, पर यहाँ पे बच्चे बहुत सारे इसलिए हमने लगाया you were. You were beating your children. Beating का मीनिंग होता है पीटना, बीट का मीनिंग होता है पीटना। तो यहाँ पे देखिए पीट पीट रहे थे। The children were beating your children, your children the तुम बच्चे, तुम अपने बच्चे को पीट रहे थे। You were beating your children. चपरासी घंटी बजा रहा था। The peon was ringing the bell. बजाना मतलब कि देखिए यहाँ पे द पियोनी मतलब क्या मीनिंग होता है? चपरासी। The peon was ringing the bell, घंटी बजा रहा था चपरासी। द चपरासी घंटी बजा रहा था। सीता गाना सुन रही थी। सीता गाना सुन रही थी। Sita was listening to a song. वे कल हॉकी खेल रहे थे। रहा था, रही थी, रहे थे past continuous tense. They were playing hockey yesterday. Yesterday का मीनिंग होता है कल। भोपाल अपना काम कर रहा था। भोपाल एक लड़के का नाम है, सब्जेक्ट उसके साथ लगा है वाज क्योंकि वह एक वचन है। डूइंग, डू का मीनिंग होता है करना, I N G form लगेगा इसमें। डूइंग his work, work का मीनिंग होता है काम। मैं अपनी नौकरी पर, मैं अपनी नौकरी पर जा रहा था। रहा था, रही थी, रहे थे past continuous tense. मैं का मीनिंग होता है आई। आई उसके साथ सब्जेक्ट हेल्पिंग वर्ब वाज लगेगा। I was going to my job. Job का मीनिंग होता है नौकरी। तुम एक पुस्तक खरीद रहे थे। रहा था, रही थी, रहे थे past continuous tense. जब भी हम खरीद करते हैं तो उसको बाय बोलते हैं। उसके साथ इस टेंस में I N G लगेगा फॉर्म वर्ब के साथ। आ, तो you were buying a book, तुम एक पुस्तक खरीद रहे थे। बुक का मीनिंग होता है पुस्तक। ज्ञान कंप्यूटर चला रहा था। ज्ञान एक ज्ञान लड़के का नाम नाम है। I Gyan was operating the computer. Computer मतलब इसमें कंप्यूटर ही लिखा है। मैं कक्षा में शोर मचा रही थी। मैं कक्षा में शोर मचा रही थी। I was making noise in class. वे रात में टीवी देख रहे थे। They were watching TV at night. At night. Rajni past continuous tense Hindi में पढ़ रही थी। Rajni Rajni was reading past continuous tense in Hindi. कुछ लोग प्रार्थना कर रहे थे। रहा था, रही थी, रहे थे past continuous tense. Some people, कुछ का मीनिंग होता है सम। सम पीपल, पीपल मतलब कि लोग। Some people were praying, people मतलब कि लोग, कि लोग तो बहुत सारे होते हैं इसलिए इसके साथ हमने वर लगाया। वर प्रे, प्रेइंग, प्रेइंग का मतलब होता है प्रार्थना करना। सुमन अपना पा, पाठ याद कर रही थी। Suman was memorising her lesson, पाठ लेसन। वे लड़के नाच रहे थे। Those boys, those boys were dancing. शरारती लड़के बूढ़ा, बूढ़े आदमी पर हंस रहे थे। शरारती लड़के होते हैं बूढ़े आदमी पे वो क्या करते हैं, हंस रहे थे। तो रहा था, रही थी, रही थी past continuous tense. The naughty, जब भी हम शरारत करते हैं, शरारती होते हैं तो उसको हम बोलते हैं naughty. The naughty boys were laughing at the old man. The naughty boys were laughing at old man. अध्यापक मुझे अंग्रेजी पढ़ा रहे थे। The teacher was teaching me English.
अध्यापक मुझे अंग्रेजी पढ़ा रहे थे। अध्यापक मुझे अंग्रेजी पढ़ा रहे थे। अंग्रेजी अंग्रेजी इंग्लिश अंग्रेजी पढ़ा रहे थे। मेरी माताजी को बुखार आ रहा था। रहा था, रही थी, रहे थे past continuous tense. मेरी का माय माय मदर मेरी माताजी को बुखार आ रहा था। Was suffering with fever fever मतलब कि बुखार। मुकेश परीक्षा की तैयारी कर रहा था। Mukesh Mukesh was prepare preparing for exam for the exam. ए लड़के अपने बालों को बालों में कंघी कर रहे थे। Those boys were combing their hair. Hair का मीनिंग होता है हेयर का मीनिंग होता है बाल। मैं अपना घर सजा रही थी। I was decorating my house. House का मीनिंग होता है घर, सजाने को बोलते हैं हम डेकोरेट। यहाँ पे इस टेंस में लगेगा I N G form, decorating my home. शेर जंगल में घूम रहे थे। लॉयन वर लॉयन वर क्या है roaming in the forest. Forest मतलब कि जंगल, जंगल में घूमना, जंगल को बोलते हैं इंग्लिश में फॉरेस्ट। कृष्णा बांसुरी बजा रहा था। रहा था, रही थी, रहे थे past continuous tense. Krishna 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 was playing the flute. बांसुरी बजा रहा था। तुम अपने भाई के साथ खेल रहे थे। You were playing with your brother. भाई के साथ, किसी के साथ होते हैं तब हम, जब भी हम किसी के साथ साथ में जब सेंटेंस बनाते हैं, देखिए you are playing, इसको हम बोलते हैं विथ, विथ के साथ ये सेंटेंस को बनाना बनाते हैं, मतलब कि you are playing with your brother. तुम खटिया पर नहीं सो रहे थे। You were not sleeping. Sentence हमारा देखिए यहाँ पे नेगेटिव सेंटेंस है, तो यहाँ पे नेगेटिव सेंटेंस में आपको एक बात याद रखनी है, जब भी नेगेटिव सेंटेंस आए तो तीसरे नंबर पे आपको हेल्पिंग वर्ब के बाद, जब भी हेल्पिंग वर्ब हो उसके बाद आपको नॉट लगाना है। तो ये हमारा तीसरे नंबर पे ही आता है ज़्यादा करके, तो तीसरे नंबर के बाद आपको नॉट लगाना है। You are not sleeping on cot, cot मतलब खटिया। वह गाना नहीं गा रहा था। He was not singing the song. देखिए फर्स्ट सेकेंड थर्ड, तीसरे नंबर पे not, he was not singing the song. मैं मैदान न, मैं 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 नदी में नहीं नहीं नहा रही थी। रहा था, रही थी, रही थी past continuous tense. I was not taking a bath in river. River का मतलब होता है, रिवर का मतलब होता है नदी। अभी नदी मतलब जो भी हमारी यूनिक चीज़ होती है, स्पेशल होती है, उसके साथ हम द लगाते हैं, जैसे कि the mountain, the river, the द ताजमहल, इस तरह से स्पेसिफिक यूनिक चीज़ होती है उसको हम द लगाएंगे। मैं चोर का पीछा नहीं कर रही थी। I was not chasing the thief. Thief का मीनिंग होता है चोर। वे कक्षा में शोर शोर नहीं मचा रहे थे। They were not making noise in class. उसके मेहमान उसके मेहमान मेहमान भोजन नहीं कर रहे थे। His guest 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 S लगा है यहाँ पे, बहुवचन है तो इसलिए वर लगाएंगे। Not eating, his guest not eating, मेहमान को बोलते हैं गेस्ट। तुम संगीत नहीं सीख रही थी। You were not learning music. वह स्कूल के लिए तैयार नहीं हो रही थी। She was not getting ready for school. School का मीनिंग होता है स्कूल, कक्षा। गल, गली में कुत्ते नहीं भौंक रहे थे। कुत्ते को हम बोलते हैं dogs. Dogs were not barking in the street. Street गली में कुत्ते नहीं भौंक रहे थे। कवि कल कविता नहीं लिख रहा था। द पोएट, कवि जो होता है उसको हम बोलते हैं poet. The poet was not writing poetry yesterday. देखिए मैंने बोला था तीसरे नंबर पे आपको नॉट लगाना है, तो बोलेंगे यहाँ पे द आया, फिर तीसरे नंबर पे किस तरह से आएगा। तो हेल्पिंग जो वर्ब होता है उसके बाद आपको नॉट लगाना है, वो तीसरे नंबर पे ही आता है। यहाँ से देखिए पोएट को हम एक पकड़ लेंगे, poet was not writing a poetry yesterday, तो इस तरह से। तो ये हमारा आर्टिकल्स है ए एंड द, इस तरह से आर्टिकल्स में बहुत सारे आर्टिकल्स होते हैं, वो उस हिसाब से लगता है जो स्पेसिफिक नाम हो उसके साथ हम द लगाते।